यूपी के बुलंद शेहर में आपूर्ती विभाग के टीम ने मिलावटी पेट्रोलियम पदार्तों की बिकरी के खेल का खुलासा किया है। तीम ने च्छापमार कारवाई के दोरान ना सिर्फ अवैद रूप से पेट्रोलियम पदार्त बेजते हुए एक आरोपी को धर्दबोचा बलकि आरोपी के निशान देही पर करीब 3,000 लीटर अवैद पेट्रोलियम पदार्त भी बरामत किये हैं। दरसल जहांगिरबाद शेत्र के अमरगण चौकी पुलिस ने आपूर्ती विभाग सियाना की टीम के साथ संयुक्त रूप से शेत्र में एक दुकान पर च्छापमारी की। पुलिस ने च्छापमारी के दौरान दुकान में अवैद रूप से पेट्रोलियम पदार्त बेचते हुए किशनपाल नाम के युवक को ही रासत में ले लिया। इतना ही नहीं आपूर्ती विभाग की टीम ने मौके से पेट्रोलियम पदार्त से भरे 17 ड्रम भी बरामत किये हैं जिसके बाद पुलिस अवैद रूप से पेट्रोलियम पदार्त बेच रहे आरोपी किशनपाल वे बरामत माल को इस थानिये कोतवाली ले गई। फिलहाल आपूर्ती विभाग द्वारा आरोपी के खलाफ जहंगिराबाद पुलिस को तहरीर दे दी गई है। शबी का इस्तिमाल था, किसी वक्ती विशेस का नहीं था और उसने शिकायत में पूरी लोकेशन लिखी थी, कि ओम पब्लिक सिकूल के सामने कोई केशन पाल नाम का व्यक्ति है, जो सामने सटर लगी होई है, वो सटर के अंदर मिलावती पेट्रोल लगता है। इसको थाना चोकी में थाना किराबाद के अंतरगत अमल गल चोकी में हम सबुर्दगी में देंगे। जहां का हिरासत में लेने की बात है, एक व्यक्ति जो मौके पाया गया है, क्या नाम है तुम्हारा केशन ना? केशन नाम का यह व्यक्ति है, तो यही पाया गया है। टाइम 24 न्यूज के लिए बुलंद शहर सी, हामिद सेफी की रिपोर्ट